नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आधार कार्ड भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, UIDAI की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। Computer operator, customer helpline operator के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। ये वैकेंसी आपकी ऑल इंडिया लेवल की रहने वाली है। अब कौन कौन सी स्टेट में आपकी वैकेंसी निकली है पूरा डिटेल में इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। दोस्तों सबसे अच्छी बात है कि दसवीं पास, बारहवीं पास ग्रेजुएट कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी निकली है, जिसमें महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखिएगा। अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों UIDAI की तरफ से ऑफिशियल रिक्रूटमेंट निकल चुका है। उसमें आपको बता दूं कि टोटल मिला के सत्रह हज़ार पाँच सौ पच्चीस पद रहने वाले हैं। ऑनलाइन आवेदन मांगे जा रहे हैं। इसके लिए आपको बता दूं कि ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाले W W dot U I D A I dot G O V dot in रहेगी। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के। कंप्यूटर ऑपरेटर और कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के पदों पर आपकी वैकेंसी निकली है। एलिजिबल कैंडिडेट्स को बाकी बाकी का पूरा प्रोसेस, जैसे कि सिलेक्शन का process, eligibility criteria, online registration का प्रोसेस क्या रहेगा बताने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पोस्ट का, कौन कौन सी वैकेंसी निकल चुकी है, कौन सी पोस्ट आपके रहने वाली है। कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट आपकी रहेगी, जिसमें यूआर कैटेगरी के लिए चौंतीस सौ अठहत्तर पोस्ट है, ओबीसी के लिए तेईस सौ तीस, ईडब्ल्यूएस के लिए बारह सौ बयासी, एससी के लिए ग्यारह सौ पैंतालीस, एसटी के लिए ग्यारह सौ छप्पन और चार सौ तीस एक्स सर्विसमैन की पोस्टें रहेगी। कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर की अगर हम बात करें तो पच्चीस सौ तीस चौंतीस वैकेंसीज यूआर कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए इक्कीस सौ बीस, ग्यारह सौ तीस ईडब्ल्यूएस के लिए, एससी के लिए आठ सौ छियासी, एसटी के लिए सात सौ नवासी और एक्स सर्विसमैन के दो सौ पैंतालीस पोस्टें रहने वाली है। पोस्टें आपकी वैकेंसीज आपकी वेरी कर सकती है, आपको यहाँ पे कम या ज़्यादा भी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। आगे हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है और कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के लिए भी ट्वेल्थ पास मांगा गया है। मिनिमम क्वालिफिकेशन आपके बारहवीं पास रहने वाली है। कुछ पोस्ट पे दोस्तों आपके यहाँ पे दसवीं पास कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए आपको अलग नोटिफिकेशन के लिए विजिट करना पड़ेगा। सिलेक्शन प्रोसेस आपका दो फेज में होगा, रिटन टेस्ट होगा, इसके अलावा टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट में मिनिमम फोर्टी परसेंट लाने ज़रूरी है दोनों सेक्शन में। दोनों सेक्शन मतलब कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपकी टाइपिंग कंडक्ट करवाई जाएगी। एज लिमिट का क्राइटेरिया आपका मिनिमम अठारह साल का रहेगा और मैक्सिमम चालीस साल का रहने वाला है। इसके अलावा एस सी एस टी के कैंडिडेट्स के लिए पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए दस साल का रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। दोस्तों अप्लाई किससे करना पड़ेगा इसके लिए आपको बता दूं कि ऑफिशियल वेबसाइट मैंने मेंशन कर दी है। पंद्रह अक्टूबर से आपके आवेदन स्टार्ट हो चुके थे, तीन नवंबर आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है तीन नवंबर से पहले पहले आवेदन कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको प्राइमरी रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसमें अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम, फादर्स नेम और ईमेल आईडी आपको डालनी पड़ेगी। आईडी और पासवर्ड जनरेट होने के बाद में वापस से लॉगिन करके आपको पूरा फॉर्म डिटेल में भरना पड़ेगा। ये पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है। डॉक्यूमेंट्स आपको बता दूं कि recent photograph, signature, left thumb impression आपको अपलोड करना पड़ेगा।
एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो U R E W S O B C candidates के लिए साढ़े चार सौ रुपये, वहीं S C S T candidates के लिए ढाई सौ रुपये आपकी फ़ीस रहने वाली है। इसके अलावा पेमेंट आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। नीचे दोस्तों मैंने पूरा डिटेल में सिलेबस बता रखा है कि आपका यहाँ पे एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, पूरा डिटेल में सिलेबस क्या रहने वाला, तो एक बार अच्छे से आप सिलेबस को नोट कर लीजिएगा। अब दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।